आप लोग का स्वागत है एक और इन्फॉर्मेशन वीडियो में। जैसा कि आप लोग कल देखे थे news को, हम लेकर आए थे news एक लेकर आए थे, उसमें नोट से के रिलेटेड 500 नोट के रिलेटेड से था इन्फॉर्मेशन वीडियो। दोस्तों आज का वीडियो है ये जो Muslim भाइयों का जो जो moharram बीता है अभी को, उसी के रिलेटेड से हम वीडियो लेकर आए हैं। moharram में दोस्तों कई लोग मुसलमानों की मौत हो गई है, ताजिया लेकर जा रहे थे, बहुत लंबी काफ़ी ताजिया थी, बिजली के तार के खंभे से वो अटैच हुआ, उसके बाद उसमें करंट फैल गया, काफ़ी लोग उसमें लोगों की मृत्यु हो गई। दोस्तों वो सारा चीज़ आप लोग को देखने को मिलेगा, बस आप लोग वीडियो बन रहेगा, सीधे आप लोग को हम news पर ले चलते हैं।
जिस तरह से पिछले हफ्ते कावड़ियों की डीजे गाड़ी बिजली के हाई टेंशन तारों से टकराई और उसमें कई कावड़ियों की मौत हो गई, सेम उसी तरह से आज moharram के दिन
तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, पिछले कुछ दिनों में बोल बम का जो यात्रा हो रहा था उसमें कांवड़ यात्रियों की डीजे गाड़ी पलट गई थी, उसमें कुछ लोगों की मौत हो गई थी। सेम उसी तरह ये दुर्घटना हुआ है moharram के दिन में। काफ़ी लंबी ताजिया थी, उसको ये लोग जा रहे थे अपने प्रोग्राम में विसर्जित करने, जैसे कि उनकी भाषा में को नहीं मालूम क्या करने लिए जाते हैं, इतना मालूम इमाम हसरत अली का कुछ दिन होता है, उसी को लोग लेकर जा रहे थे। ताजिया काफ़ी लंबी होने की वजह से बिजली के तार के खंभे से टकराई और उसमें करंट फैल गया और उसमें काफ़ी लोगों की मृत्यु हो गई। दोस्तों वो सारा चीज़ आपको वीडियो में देखने को मिलेगा, आप लोग वीडियो बनेगा, सीधे आप लोग को फिर से हम news पर ले चलते हैं।
आज दसवीं moharram के दिन, आज का दिन इमाम हुसैन की शहादत का दिन है। आज के दिन कई जगह से हादसे की खबरें सामने आ रही हैं। सुबह सुबह पहली खबर झारखंड के बोकारो से सामने आई। यहां पर एक ताजिया बिजली के हाई टेंशन तारों से टकरा जाता है। लंबा चौड़ा ताजिया जब बिजली के तारों से टकराया तो ताजिए में करंट फैल गया, जिसकी वजह से चार लोगों की मौत हो गई। पंद्रह लोग बुरी तरह से घायल बताए जा रहे हैं, जिसमें से कुछ लोगों की हालत नाजुक बताई जा रही है। घायलों को हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। जब ताजिए में करंट फैला तो एकदम से भगदड़ मच गई। भगदड़ होने की वजह से भी कई सारे लोग घायल हो गए।
तो अगली खबर आ रही है बिहार के ज़िले से गोपालगंज से। वहाँ पर भी ताजिए का लोग जुलूस निकाल रहे थे, उसमें काफ़ी सैकड़ों लोगों की मौत हो गई है। बिजली के तार के खंभे से उसमें करंट आ गई तो काफ़ी लोगों में भगदड़ मची और वहाँ पर काफ़ी लोगों की मृत्यु हो गई। दोस्तों आप लोग जानते हैं ना, पता नहीं हमारे Muslim भाई लोग कैसे अपना जो करतब दिखा रहे हैं, पता नहीं इन लोगों के दिमाग में कौन सा भूत सवार हुआ है, ऐसे करतब दिखाते हैं, पूरा कपड़े को निकाल देते हैं। तो ठीक है, करतब दिखाओ, हम नहीं करते हैं करतब दिखाओ, हमारी बात से बहुत लोग Muslim भाइयों को ठेस पहुंचेगी। दोस्तों आपको हमको ठेस पहुंचाने की कोई फ़ायदा नहीं है, बस हम लोग को आप लोग को सतर्क कर रहे हैं यार, सच्चे मन से याद करोगे तो हर किसी के प्रभु देवता अल्लाह सबके आते हैं। ये थोड़ी ना हम जान देंगे कि तभी हमारे भगवान आएंगे हमारे पास, हमारी रक्षा करेंगे, तो ऐसी बात नहीं है दोस्तों। आप लोग करतब दिखाइए पर थोड़ी सावधानियाँ से दिखाइए। आगे आप लोग को news में हम ले चलते हैं।
अगली खबर बिहार के जिला गोपालगंज से सामने आ रही है। यहां पर भी ताजिया निकाला जा रहा था। ताजिए के साथ सैकड़ों लोग जुलूस निकाल रहे थे। ये जुलूस हरपुर से धर्मपुर की तरफ जा रहा था।
जुलूस निकालने के दौरान वहां पर लोग करतब दिखा रहे थे। न जाने कौन सा इस्लाम फॉलो कर रहे हैं हमारे देश के मुसलमान। ताजिए का जो जुलूस निकलता है उस ताजिए के आगे आगे लोग करतब दिखाते हैं। जिस तरह से सर्कस में करतब दिखाए जाते हैं उसी तरह से नेकर पहनकर, बनियान पहनकर लोग करतब दिखाते हैं। ये कौन सा इस्लाम है? जब मुसलमानों पर कहीं पर जुल्म होता है, अत्याचार होता है, तब रोना शुरू कर देते हैं ऐसे मुसलमान कि देखिए मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है। लेकिन काहे के मुसलमान हो? क्या इमाम हुसैन की शहादत पर मुसलमानों ने, उनके परिवार वालों ने करतब दिखाए थे? लाठी डंडों के साथ कूद कूद कर, उछल उछल कर करतब दिखाना, ये कौन से इस्लाम में लिखा है? अब करतब दिखाने के लिए लोगों के पास हरे हरे डंडे थे, हरी टहनियां, हरे बांस और कुछ लोगों के पास लोहे के भी बांस थे और वो उससे करतब दिखा रहे थे। जिस रोड से ताजिए का ये जुलूस निकल रहा था उस रोड पर 11 केवीए का एक बिजली का तार नीचे की तरफ लटक रहा था। इनके हाथों में ये जो हरे हरे बांस, लोहे के बांस थे, बिजली के तारों के संपर्क में आता है और जुलूस में करंट फैल जाता है। करंट फैलने की वजह से अफरा तफरी मच गई, भाग दौड़ मच गई। भगदड़ मचने की वजह से बहुत सारे लोग इसमें घायल हो गए, जबकि करंट लगने की वजह से तकरीबन 11 लोग बुरी तरह से झुलस गए हैं। कई लोगों की हालत नाजुक बताई जा रही है, हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया है। लाखों लोग इस वीडियो को देखेंगे और बहुत सारे मुसलमान ऐसे होंगे जिनको मेरी बातें बहुत ज़्यादा बुरी लगेंगी, लेकिन ज़रा दिल पर हाथ रखकर अपने गिरीबान में झांक कर देखना, क्या यही इस्लाम है? करबला के मैदान में आज जब इमाम हुसैन को शहीद किया गया था तो करतब किसने दिखाए थे, हंसी मजाक किसने किया था, जश्न किसने मनाया था, क्या ये बात आपको मालूम है? जिस तरह से सर्कस में करतब दिखाए जाते हैं इसी तरह से लाठी डंडों के साथ लोग करतब दिखाते हैं। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं, इमाम हुसैन की मोहब्बत में ये जो लोग करतब दिखा रहे हैं ना, इनसे अगर पूछा जाएगा तो शायद ही किसी ने फजर की नमाज पढ़ी होगी। मोहब्बत का दावा करते हो तो नमाजें तो पढ़ो कम से कम, क्या करतबबाजी में पढ़े हो।
तो दोस्तों आप लोगों को वीडियो देखें ना, ये हमारे जो Muslim भाई लोग थे वो अपने ताजियों को लेकर जा रहे थे, उसमें उन लोगों को साथ दुर्घटना घट गई है, जो काफ़ी दुखी की बात है, काफ़ी लोगों का मृत्यु हो गया है उसमें। दोस्तों अब हम वीडियो करते हैं समाप्त। आप लोग को वीडियो को जरा सी भी पसंद आया रहेगा तो एक लाइक टिप, टिप करिएगा और चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं आपसे कल, तब तक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।